जैराम हस्ताल में weekly camp लगाते हैं कभी मदुमे का आइज का कभी बच्चों का गाईनी का शुगर की बिमारी को एक तो हलकी में ना लें अगर 35 साल की उमर के बाद हर साल एक बार शुगर टेस्ट जूरूर करवाएं क्योंकि यह साइलेंट डिजीज है कि यहां पे खोल दी है अब किसी माता को बेहन को कहीं बाहर इसार या जाने जूरूत नहीं है शुगर की दो जवाई चलाई जाती है वो आंग खराब ना हो उसको देख के चलाई जाती है सुगर का एक हेरेट्री होता है जैनिंटिक होता है अगर माबाप में कोई भी पेरेंट्स में है तो आगे बच्चों में चांसिज होते है नर्वाने के बाज में एक बड़ आपका स्वागत है आज फिर हमारी टीम पहुंची है जैराम होस्पिटल नर्वाने के अंदर आपको ताजी नर्वाना का जो जैराम होस्पिटल लगा तरशुवी धाउ से लेस है और यहां पर हर प्रकार की बिमारी का इलाज किया जाता है आज यहां पर सुगर फरी है जो जांच कैम्प लगाया गया है और यहां पर बिल्कुल निशूलक सुगर के मरी जोगी जांच की गई है हमारे सांस्था के पदादी कारी है सिद्धी भिनाक्षेव असमीती दवारा संचाली तो जैराम होस्पिटल है उसके पदादी कारी ह जिद्वारा लगाया गया है इसमें मदू महे के जो भी पेशेंट है जो भी मरीज आज यहां चेक कराने के लिए आएंगे उनका सबका फरी चेक अप किया जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से ही डॉक्टर इंटीम यहां पर आई हुए है सभी गाउं से और से सभी पे केम्प लगाते हैं कभी मदू मे का आई का कभी बच्चों का गाइनी का तो इसी प्रकार से इसी कड़े स्रिंखला को देखते हुए बीरवार को दिनाग 16 दिसंबर को यहां पर आई का केम्प लगाया गया है और डॉक्टर संबन करग जी जो की सर्जन है उनके द्वारा य केम्प है दवायां फरी बित्रित की जाएंगी और फरी चेक किया जाएगा जैसे कि बच्चों को दिक्कत होती नवजात बच्चे थे उनको इशार ले जाए जाता थे दूसरे सहरों में ले जाए जाता थे वह बहुत सुभी धन नर्वाने के अंदर जैराम होस्पिटल मे प्रयास से यहां पर बच्चों की नर्शरी का उद्गाटन अभी एक अफ़ता पहले किया था जिसमें हमारे मान्या मुख्या थे दी तेजवन तराई जी गोविल थे उनके द्वारा ही इस नर्शरी का उद्गाटन किया गया और जो माताएं बेहनों को जिसको बच्चा सत जाते तो बच्चे काब बीच में दंगुट जाता था कि सहर के अंदर जैराम हस्टाल के अंदर बच्चों के नर्शरी खोली जाए जो कि हमने भूंप भे खोल दी है अब किसी माताव को बहनको कहीं बाहर इसार या कहीं बाहर जाने जूरूत नहीं सबी बच्चों देखते हैं और आपनी सेवाइए दे रहे हैं और इसी प्रकार डौक्टर प्रियंका घत्री जी सर्जन बच्चों की डोक्टर है और यहां प्रेसिन भी बहुत अच्छे तरिके से नहीं नीट टेक्न immigrant के द्वारा किया जाते हैं हमारा प्रयास है सभी सहर बैस्टियों के सहयोग से आज जैसे आज मदूमे का कैम्प लगाया गया था श्री आचारिय महंद श्री अजय गिरी जी दौराद यहां होस्पिरल में आगया श्रबत दिया गया हम सोचते हैं यहां पर अच्छी से अच्छी अपनी आप लोगों के लिए सिवाई देश के जबकी पूरा हलका के आसपा से गाउं के लोग यहां पुरा आगे अपना अच्छा इलाज टासके और मला सुपर फैसलिटीज यहां देने के लिए हम प्रयास रहते हैं सोना तारिक का जैराम हस्पिताल के अंदर आइज का फरी निश्कुल कैम्प लगाया गया है इस कैम्प के अंदर डॉक्टर समंगरगी समाना वाले जोगी सर्जन है बहुत आही अच्छे आइस पेसलिट है उनके दुवारा उनकी टीम के दुवारा अपनी सेवाई दी जा होंगे उस पे विशेश छूड़ दी जाएगी और जो दुवाईयां होगी वह फरी बित्रित की जाएगी मैं सभी सहरवाजियों से गाउंवाच्छों से यही निवेदन करूंगा जिसको भी अपनी आइस चेक करवानी है या किसी प्रकार से कोई दिक्कत है तो यहां आकर जयाराम हस्पिताल में आगर निशुल्क चेक रहें और अच्छे से अच्छा ट्रीटमेंट प्राप्त करें और दौईयां निशुल्क लें धन्यवाद अभी तक सुगर का कैम चल रहा है सबसे पहले तो मैं आप सभी को दन्यवाद हो नमस्कार जो इस कैम को सफल बनाने के लिए आप सभी का योग दन रहा अभी पचास से साथ मरीजों की जांच हो चुकी है और अभी भी दो बज़े तक का कैम चल रहा है जो शुगर के उपर ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं उनको लगता है क्योंकि शुगर एक ऐसी बिमारी है जिसमें इमीडेटली एकदम से जैसे हर्ट अटेक के मरीज हैं दो दिन में ही जीवन का जिन्दा रहना और या पर मोत का खत्रा बना रहता है इसमें ऐसा नहीं है यह एक लंबी क्रोनिक बिमारी है जिसमें से अंग धिरे-धिरे इन्वोल होते हैं धिरे-धिरे उनमें असराना चालो होता है और एक लिमिट से उपर जितनी भी शुगर है वो तो इसलिए इनका कंट्रोल करना काफी जरूरी है आगे वाले समय को ध्यान में रखते हुए आज से अगर किसी को शुगर डाइगनोज हुई है आज तो यह मान के चलो कि उसको शुगर हो सकती है दस साल पहले से हो तो अल्रेडी पहले नुक्सान वो कर चुकी है लेकिन अ अंग खराब ना हो उसको देखके चलाई जाते है तो सर्फ जैसे देखते में शुगर बढ़ते हैं जो मिठा खाना च्टू दिता है कैई फो दिक्यत होती है उनकि तो उनके लिए क्या गाना सब्सक्रीन कम हो रही है तो उसका में कार्ण होता है कि पेश्ण इंशुलीन प तो उस केस में शुगर कम हो सकती है क्याक को अपनी डोज अद्जस्ट करनी चाहिए उनको इस चीज में अवेरना है कि estoy कि कम क्कशन सब्सक्ञार कि निच्श निचे आने के बाद उनको शुगर का इंजेक्शन उस टाइम के लिए एक सिंगल टाइम के लिए अगर सतर से नीचे आती है तो एक टाइम का इंचुलीन आप अवोइड कर सकते हो लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आगे लिए दो तीन दिन तक इंचुलीन ना लो फिर उससे बढ़ जाएगी शुगर एक सिंगल बंगा है हां नीचनेटिक क्षिड़ होता है अगर أنا बाप में कोई भी पिरेन्ट्स में हैं तो आगे बच्चों में होते हैं साथ ही-शुगर के चैंजिज़ं की विजएसे इस में परेडिस्पोजिशन है और साथ मों लाइफस्टाइल अगर उसका नहीं है तो उ इसमें शुगर की बिमारी को एक तो हलकी में ना लें अगर 35 साल की उमर के बाद हर साल एक बार शुगर टेस्ट जूरूर करवाएं क्योंकि ये एक साइलेंट डिजीज है क्या पता काफी टाइम के बाद पता लें जब तक लेट हो जाएं करोनी कॉंप्लिकेशन से पहले इसका पता लगाना चाहिए और अगर आप अपना बोड़ी वेट आइडियल रखते हैं वजन को बढ़ने नहीं देते हैं सुबह श्याम जब भी टाइम मिलें शरीर के लिए गंटा निकालके एकसरसाइज या फिर सैर करें क्योंकि जब चलते पहले तो यह है कि अगर पेरेंट्स में या परिवार में शुगर है तो उनको अलर्ट रहना पड़ेगा एक हाई सस्पीशन रखना पड़ेगा कि शुगर की बिमारी हो सकती है जो लक्षन है उसमें मेंली है कि ज़्यादा प्यास लगना ज़्यादा भूख लगना और जो जनलाइज वीकनेस है लिथार्जी जिसमें मतलब कुछ भी आप चलोगे तो थोड़ा वो सांस फूल सकता है तो ऐसी चीज़ें हो सकती है या फिर हाथ और पाव में नंबनेस चींटिया जैसे चलना ठीक है इस टाइब के सिम्टमस आ सकते हैं